नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel photoshop ki duniya में। आज हम सीखने जा रहे हैं कि किसी भी इमेज में rim light किस तरीके से ऐड कर सकते हैं, hair light जो होता है उसे किस तरीके से ऐड करते हैं photoshop के ज़रिए। अगर आप इमेज क्लिक करते समय अपने उसमें hair light ऐड नहीं किया है और आप उसमें ऐड करना चाहते हो तो किस तरीके से कर सकते हैं, चलिए वो हम देख लेते हैं। इस इमेज में हम hair light ऐड करेंगे, इसके लिए हमने एक बैकग्राउंड लिया है, कटआउट करके इसको बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। ठीक है, इस बैकग्राउंड को हमें चेंज करना है और इस इमेज का कटआउट हमने पहले से बना लिया हुआ है। आप देख सकते हैं मास्किंग करके हमने कटआउट कर लिया, जिससे कि कटिंग करने में हमारा टाइम ना बिगड़े। तो हमने इस इमेज का कटआउट कर लिया। चलिए देख लेते हैं। और कुछ हमने हेयर्स लिए हुए हैं, ऐसे एक rim light के इमेजेस है, इसमें से हमें कोई सा भी एक हेयर लेना है और उसे उस पर अप्लाई करके देखते हैं किस तरीके से ऐड होता है rim light. चलिए हम इसको कटआउट तो कर लिए हैं, इसको हम यहाँ से मास्किंग करके इस पर ले लेते हैं। लेने के बाद चलिए हम इसे कंट्रोल टी करके इस इमेज को बड़ा और छोटा जो करना है एडजस्टमेंट कर लेते हैं। ठीक है, ओके, ये हमारा इमेज कटआउट हो चुका है। कटआउट होने के बाद इसका काम अभी ख़त्म हो गया है। ठीक है, बैकग्राउंड तो हमारा चेंज हो चुका है, कट होते बैकग्राउंड चेंज करने में तो क्या कटिंग करके तुरंत ही हो जाता है। फिर उसके बाद हम अपनी जो इमेजेस हमने लिए हैं इसमें से कोई सा भी एक हेयर ले लेते हैं जिसको हम वहाँ पे अप्लाई कर लेते हैं। चलिए यहाँ से एक हेयर उठाते हैं rim light वाला, हमें इस तरीके का इफेक्ट देना है, इसके लिए इसे यहाँ पे ला देते हैं, यहाँ रख देते हैं। ठीक है, ओके, ये बैकअप के लिए यहाँ पे है। और इसमें का जो बैकग्राउंड है इसको पहले हम डिलीट कर देते हैं। ये जो ब्लैक कलर है अंदर के, इसको हम थोड़ा सा रिमूव कर दे रहे हैं, डिलीट कर देते हैं, इतना बार बार के हिस्से को डिलीट कर देते हैं। ठीक है, ओके, ये हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसी में से हम इसको यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। इसको एडजस्ट करने के लिए यहाँ से अल्टर करके एक प्रेस कर लेते हैं, कॉपी इसका एक ओरिजिनल रहने देते हैं अगर ज़रूरत पड़े इसके लिए। फिर इसे हम यहाँ पे ला देते हैं, कंट्रोल टी करके हमें इसे छोटा कर लेना है। ठीक है, अपने हेयर के हिसाब से हमें वहाँ पे ला देना है। ठीक है, यहाँ पे ला दिए, ये हमारा यहाँ पे एडजस्ट हो गया। ठीक है, और इसे हम इसे इमेज के नीचे ला देते हैं। इमेज के नीचे लाने के बाद हम इसे कंट्रोल टी करके बड़ा और छोटा अपने हिसाब से कर लेंगे। ये यहाँ पे हेयर एडजस्ट हो गया। ठीक है, फिर यहाँ कंट्रोल टी करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, ये जो वार्प लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर सकते हैं या एडिट में जाके पपेट वार्प का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे वार्प करते हैं। इसको करने के बाद हम इसे थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं, इमेजेस को इसके नज़दीक ला देते हैं। ठीक है, हेयर को इसके पास ला देते हैं, मैचअप करा देते हैं थोड़ी। धीरे धीरे से एडजस्ट कर लेना है हमें जितना हेयर लाइट बताना है, ठीक है। फिर हमें यहाँ पे एंटर करना है कीबोर्ड पे, फिर इसका ब्लेंडिंग मोड नॉर्मल के जगह स्क्रीन कर देना है जिससे कि ये ब्लैक निकल जाए, ठीक। अब इसे हमें कंट्रोल टी करके एडजस्ट करके देख लेना है हमें कितना, यहाँ से इस तरीके से ऐसा कर लेना है, ठीक है। अब एंटर, ये हमारा हो चुका है, ओके। और हमें ऐड करना है तो यहाँ से वापस से हमें कॉपी कर लेना है, यहाँ से जैसे इतनी भाग है यहाँ से हम लाके यहाँ पे फिर से एडजस्ट कर सकते हैं। ब्लेंडिंग मोड हमें इसका स्क्रीन रखना है, जितनी भी हमें एक्स्ट्रा हेयर चाहिए उतना हम यहाँ से वापस से ऐड कर सकते हैं, ऐसे कम या ज़्यादा करके देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी के हिस्से को हमें जो नहीं चाहिए उसे एरेज कर देना है, ओके। इसी तरीके से हमें इस तरफ भी अगर और चाहिए तो हम यहाँ से कॉपी करेंगे, कंट्रोल जे करके इसका, और यहाँ पे लाना है, ब्लेंडिंग मोड स्क्रीन करना है और इसे लेयर के नीचे ले जाते हैं, छोटा या बड़ा अपने हिसाब से करना है। और इसके ऊपर भी रख सकते हैं हेयर के थोड़ा, ओके। और इसे व्रैप करना है, उसके बाद इसे ऐसे एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। और जिस हिस्से पे ज़्यादा लगता है वहाँ से इसे हमें रिमूव कर देना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे हेयर लाइट को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम पीछे एक लाइट डाल देते हैं जिससे इसका मैचअप हो जाए। इसको अभी हम बंद कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक लाइट लिया हुआ है हमने, लाइट लिक, इसको हम यहाँ पे यूज़ करना है, बड़ा करते हैं इसे और इसे हम बैकग्राउंड पे अप्लाई कर देते हैं इन हेयर्स के नीचे, ठीक है। और इसका ब्लेंडिंग मोड स्क्रीन कर देते हैं और इसे यहाँ पे हम इस तरीके से अप्लाई कर देते हैं जिससे कि ये थोड़ा रियलिस्टिक लगे। अब इस हेयर की ज़रूरत नहीं है, इसे हम डिलीट मार देते हैं और बिफोर आफ्टर देख सकते हैं किस तरीके का हेयर लाइट ऐड हुआ है, आप इसे देख सकते हैं। अगर यहाँ पे भी आपको चाहिए इमेजेस, अगर समझ लो यहाँ पे भी कुछ हेयर्स चाहिए तो यहाँ पे भी इसका कॉपी कर सकते हैं। इसी को हम यहाँ से कॉपी करते हैं, यहाँ पे लाते हैं। अब इसको डिलीट मार रहे हैं, इसे कंट्रोल टी करके ऐसा कर लेते हैं और इसे भी सेम अपने इमेज के नीचे ले जाना है, जहाँ पे हमें जितना हेयर ऐड करना है यहाँ पे रखना है और इसे रैप करना है और यहाँ से इसे फोल्ड कर देना है। थोड़ा बहुत अगर रखना है, ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो इसी में से कॉपी कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके आप कर सकते हैं ऐसा, हल्का हल्का सा आप इसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।
इन जो पाँच छः लेयर को हमने किया, एक दो तीन चार पाँच छः, छः लेयर को हम ग्रुप कर लेते हैं। ये जो हमने ऊपर इसे बनाया है इसे हम मास्किंग कर देते हैं अल्टर प्रेस करके ग्रुप को, और जहाँ पे हमें जितना चाहिए मास्क हो चुका है तो ये हाइडन हो गया है इसमें। फिर हमें यहाँ पे वाइट कलर लेके जितनी हेयर्स पे हमें चाहिए उतना पे ही सिर्फ इसे चला देना है। ब्लेंडिंग मोड इसको ब्रश के ज़रिए हमें नॉर्मल कलर और यहाँ पे वाइट ब्रश चलाना है। जिस हिस्से पे हमें हेयर चाहिए उतने पे ही सिर्फ इसे चलाना है। फिर इसकी ओपेसिटी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, ऐसा कुछ नॉर्मल, ठीक है। देख सकते हैं हेयर लाइट ऐड हो चुका है। और ये जो है हम बड़ा और छोटा लाइट्स को कर सकते हैं, लाइट का सोर्स हमें जितना देना है उतना। तो बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हैं आपकी इमेजेस में हेयर लाइट चेंज हो चुकी है। इस तरीके से आप rim light ऐड कर सकते हैं। आप दोनों इमेज को एक साथ देखते हैं, ठीक है। ये हमारी इमेजेस थी वो, ये हमारी ओरिजिनल इमेज, इसकी हेयर देख सकते हैं आप, ये इमेज किस तरीके का लग रहा है और rim light ऐड करने से इसमें किस तरीके का लुक आया है। तो इस तरीके से आप अपने इमेजेस का लुक बदल सकते हैं बस छोटी सी ट्रिक के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके भी बताएं हमें कि कैसा लगा आपको वीडियो। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।